भाई यहाँ हमारे पास तीन एक्सप्रेशंस हैं और हमें इनको हल करके मालूम करना है कि ये rational नंबर्स हैं या irrational. बल्कि ज़रा एक दफ़ा दोहरा लेते हैं कि rational नंबर्स असल में दो इंटीजर्स का तनासुब होता है। यानी अगर हमारे पास rational नंबर x है तो ये मिसाल के तौर पे बराबर होगा इंटीजर m बटा इंटीजर n के, और irrational नंबर में ऐसा कुछ नहीं हो रहा होता। तो अब यहाँ से शुरू करते हैं। नौ को हम दो इंटीजर्स के रेशो की सूरत में बहुत आराम से दिखा सकते हैं। हम इसको नौ बटा एक की सूरत में भी लिख सकते हैं। लेकिन क्या हम पैंतालीस के स्क्वायर रूट को दो इंटीजर्स के रेशो की सूरत में दिखा सकते हैं? चलें इसके बारे में ज़रा तफसील से बात करते हैं। इसको हम नौ ज़रब पाँच के स्क्वायर रूट की शक्ल में तो लिख सकते हैं, और अब इसको हम नौ के स्क्वायर रूट ज़रब पाँच के स्क्वायर रूट में ले आएंगे। यहाँ तक तो बात ठीक है। इसका स्क्वायर रूट बराबर होता है तीन के, और पाँच का स्क्वायर रूट यूं ही आ जाएगा। तो ये पूरा एक्सप्रेशन हो जाएगा नौ जमा तीन ज़रब पाँच के स्क्वायर रूट के बराबर। अच्छा, तीन rational है और पाँच का स्क्वायर रूट एक irrational नंबर है। rational और irrational का ज़रब हमेशा हमें irrational नंबर ही देता है। तो एक्सप्रेशन का ये हिस्सा irrational नंबर को दिखा रहा है, और irrational नंबर को जब हम rational नंबर में जमा करते हैं तो हमें irrational नंबर ही मिलता है। यानी ये एक्सप्रेशन irrational है। अब आते हैं इस पर। भाई इधर हम देख चुके थे कि पैंतालीस के स्क्वायर रूट को हम तीन ज़रब पाँच के स्क्वायर रूट की शक्ल में भी लिख सकते हैं। तो न्यूमरेटर में हमारे पास आ जाएगा तीन ज़रब पाँच का स्क्वायर रूट, और डिनोमिनेटर में भी हमारे पास तीन ज़रब पाँच का स्क्वायर रूट है। तो इसको हल करने पे हमें एक मिल जाएगा जो कि एक rational नंबर है। तो ये एक rational एक्सप्रेशन हुआ। और अब आते हैं आखिरी एक्सप्रेशन पे। नौ का स्क्वायर रूट बराबर होता है तीन के, तीन ज़रब तीन बराबर होते हैं नौ के, और नौ बिल्कुल एक rational नंबर है, तो ये भी एक rational एक्सप्रेशन हुआ।